बारतिय विचार मंज गुजरातना वैचारिक छेत्रमा छिल्ला 31 वर्ष्थी कार्य रच्छे आनो पद्राह क्रतो यंतु विश्वता है विश्व बर्माथी अमने सुब विचारो प्राप्त थाओ आद ये वाक्यों साथे चालतु आएक बहुदिक आंदोलंज परिसमवाज, सेमिनार, यंग फिंकर्स, मिट, राष्ट्रिय संगोष्थी, विचार गोष्थी, वाचक गोष्थी, कॉलमिस्ट गोष्थी, साहित्य निर्माण, सोध, अनुसंदान आवा विविद उपक्रमोना मध्यम थी, गुजरात ना अढ़ार केंद्रो उपर भर्तिय विचार मंच नू काम चाले जे भर्तिय विचार मंच माने जे के विचार सर्वोपरी जे, विचार चीतना नो आविशकार जे, समाज ना मानस नू निर्माण करवानू काम विचार करे जे अने समाज ने विचार दाराना आधार राष्ट्रा ना बविशने दिशा अने गती नक्की थती गोई जे भार्तिय विचार मंचना कितलाक एक चोक्कस नक्की करेला स्पेसिफिक लक्षांको जे वे ने टुकमा वाद करू जुँ उद्दात भार्तिय जीवन मुल्योंना आधार पर राष्ट्र जीवनना प्रत्तियक क्षेत्रमा युगानुकुल पुनर रत्नानी दिशा अने सुत्रोंनी सोध करवी विगतनकारी प्रभुप्त्यों ने जण्मा आपनारी मजहबी प्रसारवादी विदेशी वीचार धाराव और सत्तलो लुप राजनितीना वास्तविक चरित्र तथा गटी विद्योंनु घ्नान देश्वाशियों ने करावु तथा राष्ट्रिये एकता और सामाजिक समर वायव मंड़ तैयार करूँ, मेकोले अने मार्क्स ना भारतिय मानस कुत्रों, तथा वोट राज निती ना बंदी राज निताव द्वारा फेलावाम आवता द्रश्टी विब्रम अने अपप प्रचार नो प्रभावी उत्तर अप्पो। कादानी नो सवथी जूनों आने सवथी व्यापक रूपे तसारी थतु साप्ताहिक माथी एक ओर्गिनाइजर। ओर्गिनाइजर नी रिडर्शिप खुब जड़पती वधी रही थे। अने आखा बारात मां 5 लागती पन वजार है इनना पाद्रपूर। अधना कार्याग्रम नी थोड़े संक्षिप माँ वाद करी लई है कि आम मीट गुजरात इंफ्लूएंसर मीट सेना माटे है। यहां प्रभाव यह लोको छे बिन्न-बिन्नक्षेत्र ना सोशेल मीडिया ना चे ब्लोगर्स चे यूट्यूबर्स चे के जेमने जोईने समातनों खुब मोटो वर्ग चाली रहो है। यहां प्रभाव चे खुब एक पोत्पोताना क्षेत्र में एक मोटाव वर्ग पर। आपना दरेक नहीं मनों भूमी माँ एक बीज पड़ेलू होई छे राष्ट्र प्रथम, राष्ट्र सर्वपरी, आ बीज आपना बदा हमाँ पड़ेलू जोई चे। यहने अंकुरीत करो, यहना माटेनु जेवां आपणेजे पड़ा वायू मंड़नी वाद करवी। तो यहां एक वायू मंड़ माँ आवा जे बीज चे अंकुरीत थाए, यहां प्रभावत नना बाग रूपे आजनू आपने यां मीट गोठोय चे। विशे निवाद लिए, कंस्ट्रक्टिव एक्टिविजम फर भारत, वे आजरे एक्टिविजम सब्दा आवे ने इतले, आपने फुडु ठक माटे, अच्वा क्यां दमन थतू होई तो यहना वीरोज माटे, अच्वा जागरूती माटे, एक्टिविजम ना कॉमन आपने जोया छे, अहिया हेतु आपने यहोँ छे, कि राष्ट्रा नी अखंडित ताने मजबूत करे, यहुँ कंस्ट्रक्टिव सर्जनात्मक राचनात्मक एक्टिविजम आपना जिवा लोको आगल लई जे छे, यह आजनों हेतु छे, आपने वच्चे जे अत्यारे जे पेलास सत्रना उठता छे, अने जे मोडरेटर छे, अनों पनों संक्षिप मा परी चे आपने आपू, जे समबात थावानों छे ना सेतु तरीके आपनी वच्चे रहवाना छे, डॉक्टर सशी कांजी बगत, मोडरेटर तरीके रहवाना छे, बारत नी सर्वप्रथम स्टा स्कूल और इनोवेशन इन्योर्सिटी ना स्कूल और लिबरल आर्ट्स, जर्नलिजम और मास कम्मुनिकेशन विबाग ना आप प्रोफेसर अने होडी छो, मन्या प्रफुल जी ना परीचे आपू, प्रफुल केतकर जी, 2013 के बाद भारत की सबसे पुरानी राष्टरवाद पत्रिका में से एक और्गिनाइजर में संपा दखे, आपको अनुसंधान मीडिया और शिक्षा के क्षेतर में 20 से अधिक वर्षों का अनुबव है, स्कूल और जर्नालिजम दिल्ली विश्व विद्यालाई के गवर्निंग कांसिल के आप सदे से भी है, चीन और दक्षिन पूर्व एशिया, व्यापार और अर्थ व्यावस्ता और गैर सन्य सुरक्षा मुद्दो के विशेश संदर्व में अंतरराश्ट्रिय राजनीती और विदेशनीती से संबंदित मुद्दो पर आप लिख रहे हैं, जे एन्यो कॉर्ट और नेशनल बुक प्रोमोशन कांसि के सदे से है, तुलनात्मक राजनीतिक दर्शन और तुलनात्मक सव्यताय आपकी रूची के क्षेत्र है और आप विभिन्न प्लैटफॉर्म के माध्यम से भारतियता और भारतिय सव्यता के व्याख्यान देते हैं, श्री केतकर जी ने आकास्वानी के समाचार सिवा नई दिल्ली से PM, नई दिल्ली से MPHL की उपादी प्राप्त की है, कई शोध परी योजनाओ पर काम किया है, Institute of Peace and Conflict Studies, IPCS, नई दिल्ली में Fault Scholar के रूप में आपने काम किया है, Alternative Approach to Security नामक पुस्तक का सहलेखन किया है, आपके श्रेय में दो पुस्तके 29 अकादमिक लेख, यूरोप के प्रती भारत की विदेशनीती पर भारत के विश्वकोस में दो प्रविष्टियां और लालकृष्णा आडवानी की संक्षित जीवनी और कई शोध प्रकाशन है, आपने भारतिय प्रतिनीती मंडल के हिस्स के रूप में, विशेश रूप से चीन, म्यानमार, बंगलादेश और विएतनाम जैसे कई देशों का दोरा किया है, आप राजनीतिक और विदेशनीती के मुद्दों पर डिडिड न्यूस, टाइमसनाव, एबिपी न्यूस, आईबिएन, लोकमत, रीपब्लिक आदी जैस मेडिया के बढ़ते और बदलते सुरूप को किस तरीके से समझा जाए, सबसे पहले तो भरते विचारमंच को इस पहल के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद, भरते विचारमंच के सभी कारे करता और गुजरात में अपने लेखन, सोशल मीडिया में एक्टिविजम, ब्लॉग्स, कॉलम्स, इसके द्वारा, एक वैचारिक योगदान देने वाले सारे कारे करता यहां पे है, और सबको ही इसके बारे में समझ है, बहुत जेश्टर कुछ लोग भी है, लेकिन मैं जैसे देखता हूं, और आज के विशे से जोड़कर जैसे देखता हूं, तो स्वाधिन्ता अंदोलन से समय से ही, मीडिया और लेखन यह भारत में कंस्ट्रक्टिव एक्टिमिजम का ही एक प्रमुक साधन रहे, माध्यम उसका बदलता गया, और हर नया माध्यम आने के बाद यह पूछा गया, कि पिछले माध्यम का क्या होगा, जैसे रेडियो आया तो प्रश्न पूछा गया के प्रिंट का क्या होगा, इलेक्ट्रोनिक माध्यम आया तो पूछा गया के रेडियो का क्या होगा, और डिजिटल आ गया तो पूछा गया के इससे पहले वाले सब का क्या होगा, तो इसके दो अलग-अलग दृष्टी से हमको इसको देखना चाहिए पहली बात तो ये कि भारत में मीडिया की जो जर्नी रही मैं मोटा-मोटा उसको जादा समर्थ व्यक्ति है इसके बारे में बोलने के लिए लेकिन में मीडिया की भारत में खास करके जर्नी जब देखता हूं तो मैं उसको स्वाधिन्ता अंदोलन से लेकर लगबग 1954-1955 से 1975-1975 इमर्जंसी तक का इमर्जंसी से लेकर मीड नाइंटीज 94-95 तक का और उसके आगे यह फेजेस क्यूं है तो पहले फेज में हम देखते है कि चाहे मीडिया हो चाहे सहित्य हो चाहे लेखन हो उसका मीन्स और एंट्स इसको लेकर एक तारतम्य था साध्य भी देश के लिए कुछ करने का था और साधन भी देश से समात से लेकर करने का था इसलिए हम लगबग 54 55 54 55 इसलिए कह रहा हूं मैं कि भारत में प्रेस काउंसिल बनना और भारत के सरकार द्वारा विज्यापन निती बनना यह पहली बार मीडिया को अपने गोदी में बिठाने का प्रयास था वैसे तो उन्चास में हुआ था जब क्रॉस रोड्स और ऑर्गनाइजर पर सबसे पहली सेंसर्शिप लगी थी और अईतियासी केस हुआ था मीडिया वाले बहुत लोग इसको जानते भी नहीं है मलकानी जी ने वो केस फर्स्ट टाइम अज एडिटर लड़ा था और जीते भी थे तो भारत के लिब्रिल आइकॉन प्रदानमंत्री नेरू जी ने पूर्व और पस्चिम पाकिस्तान में जो हिंदूों पर अत्याचार हो रहा है उसकी रिपोर्टिंग होने के कारण और और उर्गनाइजर पर सेंसर्शिप लगाई थी और सेंसर्शिप में हर न्यूज नॉट जस्ट एडिटोरियल हर न्यूज सेंसर कमिशनर से पास करवानी पड़ती थी मलकानी जी ने उसमें भी अपनी धार दिखाई वो पूरी की पूरी न्यूज वैसी की वैसे छापते थे और सेंसर ने जितना पोर्षन कट किया वहां पे सीजर कैची का चिन्न लगाते थे और वहां पे लिखते थे कैची के नीचे सेंसर सीजर तो किस ने काला किया यह तो सबको याद है लेकिन कैची पस पहली किस पर चली थी यह सब भूल गए तो कहने का मतलब यह है कि लोगों से धन इकटा करके मालविय जी ने लगभग 13 प्रेस खड़ी की थी समाथ से धन लेकर खड़ी की थी कोई सरकार की स्पॉंसर्शिप तो थी नहीं सब ब्रिटिज गवर्रमेंट की विरोध में लिख रहे थे तो वो धार स्वाधिनता के बाद भी कुछ कायम रही लेकिन यह प्रेस काउंसिल बनना डिए वीप बनना एड़ पॉलिसी बनना वहां से थोड़ा थोड़ा लेकिन उसमें भी क्योंकि संपादकों की प्रतिबाती एक स्वायत्त वृत्ती से चलने का मीडिया का यह था तो अपातकाल उसमें एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट बना कुछ अपवाद छोड़कर ज्यादातर व्यवस्थाओं ने नयाई-पालिका से लेकर मीडिया तक सब ने सरकार के सामने गुटने टेक बिये और उसका परणाम हमको आपातकाल हटने के बाद भी दिखता है और वो दो रूप में दिखता है एक मीडिया में स्वायत्तता की जो साख थी चाहे वो कॉलमिस्ट की हो चाहे वो एडिटोरियल हो वो बहुत मातरा में घट गई किसकी सरकार है उसके अनुसार अपनी एडिटोरियल पॉलिसी बनाना ये शुरू हो गया लेकिन उसके साथ-साथ जो दूसरा महतोपून भाग हुआ वो मेडिया में पैसे का भ्रष्ट रूप आकार लेने लगा मीडिया इंस्टिटूशन्स में और इसका जो और व्यापक रूप हमको नब्बे के बाद दिखता है जो ग्लोबलाइजेशन प्राइवेटाइजेशन उसमें कॉर्पोरेट और मार्केटिंग कौन ओन करता है और कहां से पैसा आता है यही चीजे जो है वो लेखन की दिशा को निश्चीत करने लगें केवल फॉरेंग मीडिया ऐसे नहीं आप भारत का सबसे ज़्यादा बिकने वाला इंगलिश अकबार उठाके देख लीजिए और उसके एडिटोरियल पेज के राइट हैंड साइड पर रिसर्च के रूप में जो छपता है उसको कनेक करके देख लीजिए उनके एड कंटेंट से तो आपको समझ में आएगा किसका रिसर्च छप रहा है और किसकी एड आ रही है जब मिनिमाम 40% स्पेस बेचना है और किसी भी तरीके से बेचना है यह एक बार निती बन गई तो उसके लिए फिर कोई तारतम्या मैंने इसलिए कहा ना कि एंड्स और मीन्स का तारतम्या ऐसे में जब डिजिटल मीडिया आया इसमें और एक चीज हो गई वैचारिक स्थर पर एक बहुत बड़ा ऐसा एक वर्ग बन गया जो आज भी है आज भी है जो एकेडेमिया में है मीडिया में है सहित्य अकेडेमी में है जिसने 1960 के दशक के बाद अपनी एक मनोपोली एक गेट कीपर की तरह कर ली थी अचानक हम देखते हैं कि एंटी करॉप्शन मुवमेंट के बाद वो लीड हट गया गेट कीपर्स की रोल खतम हो गया आज एडिटर के नाते मैं यदि किसी चीज पर मेरा फिल्टर लगाता हूं तो उसके पास अपना प्लैटफॉर्म खुला है वो अपना विचार वो भी एक अलग तरह की सेंसर्शिप है लेकिन फिर भी कम से कम रखने का स्वातंत्र है उसका रीच कितना होगा यह बाता लगया तो इस डिजिटल मीडिया ने एक रिवुलूशनाइज कर दिया और वहां से यह एक्टिविजम का शब्दा है एक्टिविजम पहले भी था अब चैलेंज हमारे सामने ये है कि इस एक्टिविजम को हम कंस्ट्रक्टिव दिशा में कैसे रखे तो यह बदलता जो स्वुरूप है जैसे मैं मीडिया संस्थानों में पढ़ाता हूँ मीडिया संस्थानों में बहुत बच्चों के इंटरव्यू करता हूँ तो उनके सामने कुछ सोशल मीडिया के आइकॉन्स और कुछ इलेक्ट्रोनिक मीडिया के आइकॉन्स यही एक्टिविजम का स्वरूप है तो वो कभी बर्खादत को लेकर कभी रविश कुमार को लेकर या सोशल मीडिया में कोई किसके कितने मिलियन फॉलोर से उसके आधार पर उनके आइकॉन्स बन रहे हैं स्वावाविक रूप से जो लेखन चाहे वो मीडिया का हो चाहे वो कॉलम का हो चाहे वो इलेक्ट्रोनिक मीडिया का हो या इवन बाकी चीजों में script लिखना हो, story लिखना हो, उसके लिए जो rigor लगती है, उसके लिए content का एक जो अपना खुद की एक शैली विकसित करनी पड़ती है, उसके लिए जो मेनत करनी पड़ती है, उससे वो हटकर एक instant, जैसे खाने में एक आ गया है, कि instant food है, वैसे instant story और breaking news के चक्कर में तो, media में खास करके, वो news को ही break कर देते हैं, तो और print में कम से कम हमारे उपर यह दाईत्वर रहता है, कि बही कुछ गल्पी हो गई, तो उसके लिए हमको कुछ न कुछ कॉरियंडम देना पड़ता है, इलेक्ट्रोनिक में तो वो भी नहीं है, आप आज अभी एक दे दो, पांच मिनिट बाद उसके बिल्कुल विरोध में ख़बर दे दो, पहली को न करने की ज़रुवत नहीं है, वो भी ब्रेकिंग थी, ये भी ब्रेकिंग है, दोना परस पर विरोधी है, तो ऐसे में मुझे लगता है, कि जो इंफ्लियंसर्स है किसी भी रूप में, वैचारिक रूप से हो, मेडिया के रूप से हो, उनकी भूमी का महत्वपूर्ण हो जाए, कि मैं हमेशा कहता हूँ कि मैरेटिव बिल्डिंग, तो आप स्टोरीज नेरेट करते हो, लेकिन वो स्टोरी नेरेट करने के पीछे की आपकी दिर्ष्टी क्या है, तो यह जो पूरा एको सिस्टिम बना, आज इसको, जनरली तो यह परियावरन शास्त्र से आया हुआ शब्द है, तो छोटी-छोटी चीजे होती है, लेकिन उसको, उस इको सिस्टिम को किस तरह से अपरेट किया जाता है, यह सबसे पहले जो एक्स्पोज हुआ, वो रामजन में हुनी आंदोलन में हुआ, और उसको एक्सपोज करने वाले, उस समय टाइमस ओफ इंडिया से, निकल कर जिनोंने, हिंदू फेनोमेनन नाम से तुसके लिखी, घिजवाल जी जैन, वो पहने जेखी, इनकी बेटी मीनास की जैन में पूर इसको भी लिखी, आए जया बातिने लिखे उबर, इसको भी हम सबको पता है एक डाइलॉग की प्रोसेस सिरू होगें की, बसा चती सब भी इनकी जैक्षिंग जाए जी बहात आंगें की, आंगें की जेज़े भी इस लेवल कप अच्चेशा है, और ऐसे में मैं जहां के पढ़ाऊंगी, वहां का जेवी जाए, और यही इस और इस्व खेर होगें। कैसे लूने पाधर पर थी को धी स्कतिती से टार्तन नहीं। लेकिन हे खार ठापर means reform ने था भूद्न खॉपर को पोस्किल कें। यह उसको मीडिया वाले सोच परते हैं उनिपर राव करें वागरे की परी ओगए थी और यह समनी उतारे था राम जन्मी नी आज़ों को सेकुलर कमीन वायमिन सेकुलर बसके कमीन वह तिस परते हैं और स्कुलर होना प्रोग्रेशिव होना उसाज़ नीटे आफे कर्णा राव देपर की वह जो उसके रहता हैं इसलिए मे आखे कमी सुछे होना या नीटे आपने मिश्ची कर्णा शक्यान आखिक होना परते हैं और बार बार एक ही चीज को नेरेटिवाइज करना थूरू डिफरेंट स्टोरी तो जैसे गुजरात की 2002 की एक फोटो आइकॉनिक पॉपिलर की गई या अभी हम देखते हैं तो सीरिया से जो एक बच्चा सीशोर पर टाइम ने उसको कवर पे ले लिया और अचानक आइकॉनिक बन गया तो आपके पॉपिलर कॉंश्चेंस में एक नरेटिव कुछ मुल्यों को प्रस्थापित करता है कुछ वैल्यू उसको प्रस्थापित करता है तो आज यूरोप में क्या हो गया है तो यह इनलीगल माइगरंट जो आ रहे है उनको यदि विरोध करते हैं तो हम लिबरेलिजम की विरोध में हैं अमेरिका में क्या हो गया है तो अमेरिका में 2001 से एक सिस्ट्रमेटिक केम्पेन हुआ जिसको मीडिया ने आगे बढ़ाया कि यदि हम 2001 एक में जो 20 टॉर पर हमला हुआ उसको यदि हम इसलामिक टर्रिरिजम से जोडते हैं तो वो इसलामोफोबिया है मैं पिछले वर्षी अमेरिका में गया था दस-पंदरा दिन के लिए बहुत सारे हिंदू संगटनों के साथ भी वहां पे मिला कुछ वहां के हिंदू स्वेम सेवक संग के परिवारों के साथ भी रहा आज वहां का हिंदू युवा भी किसी भी संदर्ब में कि इस्लामिक फंडमेंटलिजम या एक्स्रिमिजम पर बात सुनना नहीं चाहता वाइट तो बिल्कुल ही नहीं चाहता उसके मन में गिल्ट कॉंशसनेस क्रियेट किया गया है कि आप इसके बारे में से बोलोगे न तो आपके जो पुराने पाप है उसका यह परिणाम है यह गिल्ट कॉंशसनेस क्रियेट करने के कारण हुआ क्या है आप तथ्यों के आधार पर प्रस्थापित नेरेटिव उसके बारे में चर्चा ही नहीं कर सकते और इसलिए फिर हमास का अक्रमन जो है इसराइल पर यह फिलिस्तिनी रेजिस्टन्स हो जाता है हमास नाम के संगटन को कुछ नुकसान नहीं होने वाला है इसराइल जब तक प्रिसिजन से हमले नहीं करेगा नुकसान तो फिलिस्तिनी लोगों का होने वाला है हमास को फिलिस्तिन से कोई लेना देना नहीं है लेकिन उससे भी बड़े मज़े की बात यह है कि मानलों वहां से फिलिस्तिनी लोग निकलते हैं लगबख सात लाख फिलिस्तिनी वहां से नॉर्थ गाजा से उन्होंने माइगरेट किया ऐसा मोटा मोटा अभी युएन के आकडों के इसाब से और पूरा का पूरा अरब वर्ड इस्पेशली कतर इजिप्ट यह देश कहते हैं कि नहीं वी स्टैन्ड बाय फिलिस्तिनी ब्रदर्स लेकिन आज भी मीडिया में कोई भी एक व्यक्ति उनको कोई एक इन्फुलेंसर सवाल करने को तयार नहीं है कि आप कितने फिलिस्तिनियों को शरण देने के लिए तयार हो शर्या में इतना हंगामा हुआ यूरोप तक लग पहुँचे नौर्थन यूरोप तक पहुँचे नौरवे स्वीडन तक सचे किसी ने नहीं पूछा वढ़िस एशिया में इतने इस्लामिक कंट्रीज थे वहाँ पर जाके आप शरिया लौ चाहते हो जहां पर अल्रेडी शरिया लौ आए वहाँ पर क्यूं नहीं जा रहे हो तो यह तथ्य है यह किसी के विरोध में या फेवर में बोलने की बात नहीं है लेकिन तथ्यों के आधार पर intellectual discourse हो ही नहीं सकता इस तरह का वातावरण और उसको ब्रीच करके कोई बोलता है तो वो सोकॉल मेंस्ट्रीम से बाहर हो जाता है और वो फिर radical, rightist, regressive, communal, brands तयार है तो इसलिए यह जो ecosystem बना हुआ है यह academia, media, NGOs और उनके भारत के बाहर बैठे हुए हस्तक international organizations है, think tanks है और international media भी है यह सारा ecosystem एक दूसरे की आवाज को quote करते हुए एक value system को nurture करता है intellectual space में और धीरे धीरे वो value system जब percolate होती है नीचे के level तक यह पहले English में प्रस्तापित होता है 1986 के आसपास मुझे जहां तक यादे, हाला कि मैं बहुत चोटा था लेकिन अध्यान से भी मुझे ध्यान में आता है कि 1986 के आसपास 86 के आसपास भारत में human rights का discourse पहली बार English में प्रस्तापित हुआ कि 90 आते आते वो पूरी तरह से Hindi में आ गया था भारतिय भाशाओं में 93-94 में international NGOs आने लगी और human rights का discourse ऐसे हो गया कि सेक्रेड का हूँ है उसके बारे में चर्चा भी नहीं करनी कि वह human rights का कहना किसको है अब समय है तो केवल एक उधारन के लिए आपको बताऊंगा अभी सारा जुडिशियरी का discussion चला कि सेन सेक्स मैरेज के उपर कि मुझे ऐसे एक पैनल पर बोलना था कि मैंने केवल दो प्रश्न पूछे मैंने कहा कि के आर यू रेडी टू डिफ्रेंशियेट बिट्वीन जेंडर वेरियेशन्स एंड सेक्शुवल प्रेफरेंसेश्स भई ट्रांस वूमन है या ट्रांस मैन है जिनको हम किन्नर कहते है उनका अखाड़ा भी है भारतिय पद्धती में यह वेरियेशन्स रेकगनाइज्ड है बाकी जगह पे तो स्टोन पेल्टिंग का अधिकार है इनको आपको एल जी बी क्यू के साथ टी क्यू जोडना पड़ा टी तो नैच्रल है यह तो चोईस है वाइर यू मिक्सिंग अप जेंडर वेरियेशन होना और सेक्शुल प्रेफरेंस या ओर्येंटेशन होना आर दे सेम और डिफरेंट थिंग मैंने तो प्योर कंसेप्च प्रशन पूछा था सडंडी खड़ा हो गया नहीं यू आर होमोफोबिक होने का क्या संबंद है I am saying if there is a personal choice of same-sex union I am for it it is a personal choice I am talking about the social institutions जब तक वो personal space में है तब तक उसका मामला है मुझे क्या लेना देना है मेरा problem तब शुरू होता है when somebody start asking it to recognize by society as marriage मैं उसको विवाह क्यों कहूं यह क्या जबरदस्ति है कि आप हम चाहे वो चॉइस भी रखे और उस चॉइस को नाम वही दो जो आप बाकी चीज़ों के लिए इस्तमाल ऐसे कैसे होगा और दूसरा प्रश्ण मैंने कहा क्योंकि उसमें महतोपूर्ण विशेह था एडॉप्शन का मुझे लगता है प्रादेशिक भाशाओं में भी इस पर चर्चा होनी चाहिए क्या आप जिस बच्चे को एडॉप्ट करने वाले हो उस बच्चे को यह चॉइस देने वाले हो क्या उसको सेंसेक्स परेंट्स चलेंगे क्या अगरे क्रिकित कि यह उनकी बाश्या में में आता है अन्यों कि यह उनकी बाश्या में उनको समझ में आता है जिस परोग आप को सह जार विशे इंट सब्सक्राइब क्रिए मॉर्ट कि ओ क्या तुव पर यह इन वाट संसेक्ट Kingdom इसको हम एड़ाप्ट करते हैं तो इसके वह एड़ाप्ट है जरी है तो इसको इसको आपको पेरेंट आपना नहीं हमाने हुए जब जिए और जिए और जिए इस विशय को उठाते है कि भारतिय परंपरा में भी कितने तरह के जेंडर्स के रिकिनीशन है थर्ट जेंडर्स भी केवल हमने एक नहीं माना है और इसमें एक सबसे बड़ा अभी जो फ्रॉड हो रहा है जिन रिलीजन्स में इस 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 जेंडर्स के नाम पर कन्वर्जिन के अलगव प्रियों बतब चाइड राइट के बारे जी चर्चा में करने इस इस्या के अधिकारों के बारे जी चर्चा में करने इस अधिके इस, इस, इस सब्सक्राइट के बारे जी चर्चा में करने इस बिखेट से दिंग जिसक्टिते। यह और्गुमेंट करके आज की जनडरेशन के समने नहीं चलेगा because intellectual space में उन तक यह terminology यह conceptual categories ओर अज सोचल मीडिया ने YouTube ने इनको इसके बारे में भी जादा hyper sensitive कर दिया and that's why I deliberately raised this issue मेडिया टाइम एकॉर्डिटे टु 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 टाइम एकॉर्डिंट प्रेंड एकॉर्टिं टु पर टमान चल गासे प्रस्पेक्टिव डिन इसमें काथी कुछ अपीर सब्सक्राइब इसके कहीं न कहीं हमारी जो भारतिया अखंड आ है इसको लेकर पे-ुछ खत्रा ड़ना वेस्विक बजार सक्षिनल विमर्स जैसे मुद्व पर चनात्मक फोकस को कैसे देखते हैं और इसका भारतिय अखंडता को बदनाम करने के परियासों पर क्या प्रभाव पड़ता है कि दिखिए अभी कि शुरू के भरते विचार मंज का परिचे कराते हूं ने दो लोगों का उल्ले किया मार्क्स और मेकॉले मैं साथ एम की बात करता हूं मार्क्स और मेकॉले तो है ही लेकिन उसके सिवा मिल जेम्स मिल जिसने सबसे पहले भारत का छे खंडों में इतिहास का लेखन किया मिल कभी भारत में आया नहीं था लेकिन मिल भारत के साथ इस्ट इंडिया कमपणी के होने वाले सारे पत्र व्यावार का पोस्ट मास्टर जन्रल था उसके आधार पर उसने six volumes में history of इंडिया लिखा चौथा था जिसको स्वामी विवेकानन्द ने भी रिशी के नाम से कहा लेकिन भारतिय ग्रंतों के डिस्टॉर्शन में बहुत बड़ी भूमी का उनकी रही वो था मैक्स मिलर क्योंकि मनुस्मृति को चेरिपिक करना हो या भारत के उस समय वो भी भारत में कभी नहीं है कि रॉयल सोसाइटी में उस समय 10,000 पाउंस की फेलोशिप दी तो हम जैसे वोड फेलोशिप लेने वाले यह पहले फ्रॉड नहीं यह मैक्स मुलर की जमाने से चलता है कि तो मैक्स मुलर ने संस्कृत ग्रंतों का यूरोपिय चश्मे से डिस्टॉर्शन तो यह चौथा पांचवा जो एक जर्मन थिंकर हो गया मैक्स वेबर जिसने मॉडरन स्टेट ब्यूरोक्रसी की पूरी कंसेप्ट आयन फ्रेम की कंसेप्ट दी उसकी प्रसिद्ध पुस्तक है Rise of Capitalism and Protestant Ethics तो Protestantism, Capitalism और Modern State इनका आपस में क्या संबन्द है इसको लेकर वो पहली बार वहिचारिक यह देता है तो मैकोले, मार्क्स, मिल मैक्स मुलर, मैक्स वेबर मिशेनरीज और मुलाडन यह साथ एमस है जिन्होंने भारत के intellectual जगत को ग्रसित रखा है उसका अलग-अलग आउतार आते रहता है कल्चरल मार्क्सिजम उसका एक नया आउतार है जहां पे सो कॉल्ड लिब्रल्स ने मार्क्स साथ हाथ मिलाया है जो एक्चुली मार्क्स को नहीं मानते मार्क्स की जिसने समिक्षा की ऐसे ग्राम्शी को मानते है ग्राम्शी 1925 के आसपास मार्क्स पर एक टिकात्मक ऐसे लिखता है और जिसमें वो कहता है कि क्रांती जो है ये कोई वर्कर्स वर्का के भरो से नहीं आती है इंटेलेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् जो Stuart Hall नाम का ग्रामशी का चेला था उसने कुल्चरल स्टडीज का सेंडर शुरू किया और उसको पहले ही इसमें उसने लिखा है पर अभी भी वहां पे लिखा हुआ है अभी भी वहां पे लिखा हुआ है The purpose of cultural studies is not to study culture Then what? The purpose of cultural studies is to challenge the hegemonic one and create a new one अब hegemonic culture किसको कहना है इसकी binary उन्होंने डिफाइन की है exploiter and exploited तो सुग्रिव और बाली का relation है तो सुग्रिव हेजिमन है राम और सुग्रिव का relation है तो राम एक्स्प्लोईटर है इंटर्प्रिटेशन से गहरा संबंद था जिसके परिणाम आज हम समाज में भूगत रहे राम जन्मूवी का अंदोलन तो हो गया विवादी ढाचा भी गिर गया आप मंदिर भी बंद रहा है लेकिन 96 से लेकर 2000 के बीज में जो थेरीज गड़ी गई बाली वद, शंबुक वद, सीता त्याग और रावन वद आप मर्यादा पुर्शत्तम श्री राम कहते रहो आप राम का मंदिर बनाते रहो लेकिन शंबुक का वद किया तो एंटी स्टी था बाली का वद किया तो एंटी स्टी था सीता का त्याग किया तो एंटी वूमन था रावण का वज़ किया तो अंटी ब्राह्मन था मर्यादा पुर्शुत्म का हैं तो ये थेरिस के वल गड़ी नहीं गई समाज के तपकों में ये पहुँचाने का एक सिस्टेमेटिक एक्टिविजम खड़ा किया गया जो महिशासूर शहिद दिवस विजय दश्मी के दिन JNU के कैंपस में पहली बार 98 में मनाया गया मैं उस समय JNU में संग का कार्यवाद था वो 2007 तक बस्तर के जंगल में पहुँच गया 2011 में मैसूर के विजय दश्मी उत्सव के सामने महिशासूर शहिद दिवस मनाया गया और आज सोशल मीडिया में एसिस्टिती है कि मैशासूर शहीद दिवस के नाम पर सोशल मीडिया में एक्टिविजम करने वाले जनजाती क्षेत्र से लोग खड़े हुआ तो ये जो एकेडमिक केंपसेस में हाइदराबाद सेंटरल इन्वर्सिटी, जे न्यू, पॉंडेचरी, प्रेसिदेंसी कॉलेज कलकत्ता ऐसे लिमिटेड एरियाज में रहने वाला एक इंटेलेक्टिवल क्लास था, सोशल मीडिया ने अचानक उनके सारे थेरीज को पोस्ट 2015-16 अनलिश कर दिया और क्योंकि पुराने गेटकीपर्स बेकार होई रहे थे तो उनको भी अपने अपने यूट्यूब चैनल चलाने थे तो उनका उपयोग करते हुए इन सारी थेरीज को लोगों तक पहुँचाने के लिए कुछ चेहरे भी प्रस्थापित किये और इसलिए उस वैचारिक एको सिस्टिम का एक नया आवतार जिसमें फॉरेंट फंडिंग भी है जिसमें एक टैक्टिकल स्ट्रेटेजिक अलायंस भी है जो भारत का भी विकास नहीं चाहती भारत की भारती अता का भी एसर्शन नहीं चाहती हिंदू नाम से तो पहले से यह अलर्जी है और इसलिए एक आत्मविसुलूती और आत्मगलानी इन दोनों का मिश्रण करके पहले तो उन्होंने इस भावना को दबाने का काम किया फिर भी यह एसर्ट कर रही है ऐसा दिखने के बाद उन्होंने कल्चरल मार्क्सिजम की स्ट्रेजी जो होती है क्लासिकल कल्चरल मार्क्सिजम की इफ यू कांट चैलेंज दे हेजिमन फ्राग्मेंट दो सोसाइटी विद पेरिफरल आइडेंटिटीज परिघी पर ऐसे छोटे छोटे गुरूप्स खड़े करो जो आपकी मुख्य पहचान को question करने लगे मैं जाइन हूँ मैं इंदु नहीं हूँ मैं इनुसुचित जाटी का उँ मैं इंदु नहीं हूँ मैं मैं मैला हूँ इसलिए मैं इंदु मतलब आप कौन-कौन से कारण निकाल सकते हो उसके आधार पर identity करो ताकि आपकी मूल identity कमजोर हो मूल identity कमजोर होती है तो धीरे धीरे एक स्थितिया ऐसी आती है ब्रेकिंग पॉइंट आता है सोसाइटी में जो अनार्की तक ले कर जाता और अरा आजक तक और ग्रामशी के के इस थेरी के आदार पर पहले revolution करने वाला व्यक्ति था माओं उसने कहा था अनर्की इस दप्री कंडिशन फॉर revolution तो परपल revolution जो अरब कंट्रीज में हुई और वहां से सारा ये आइसिस का मामला शुरू हुआ बहुत लोगों को ये पता नहीं है कि अरब कंट्रीज में ये सारे कल्चरल माक्सिस ग्रूप क्योंकि इसलामी कि इसमें तो official communist party के नाते वो काम नहीं कर सकते थे ये सारे कल्चरल माक्सिस ग्रूप academia में और media में active थे और वहां से American think tank से funding हो रहा था जिसके आधार पर ये सारा औरकेस्ट्रेट किया गया तो भारत को भी उस दिशा में लेकर जाने का एक प्रयास है और इसलिए वहिचारिक जगत में ये भूमी का महतुपून बन जाती है और मैं स्वयम ऐसा मानता हूं कि anti-corruption movement उसका पहला प्रयोग था फिर अवार्ड वापसी दूसरा प्रयोग था एंटी-CAA movement तिसरा प्रयोग था चौबीस से पहले और क्या-क्या प्रयोग करते हैं देखना पड़े अब जो मेन हमारा थीम है अब उसके उपर आते हैं इंफ्लुएंसर्स समय समय पर भारत को नए आकार देने की नया नाम देने की कोशिस की गई है अब है ये एक पुरा एक मोमेंट आसे चल जाने की नए भारत अधिनिक भारत प्रगतिसील भारत तो इसमें जो को आप किस तरीके से देखें कैसे वह एक अपना रोल निभा सकते हैं भारत को नए आकार देने हैं देखिए भारत यह जो संकल्पना है यह मूलतह वहिचारिक संकल्पना है का पिल कपूर जैसे कहते है कि यह सनातन गंगा प्रवा है ज्ञान का भारत जो है वो केवल भूमी नहीं है तो एक सनातन गंगा प्रवा है अब पूरा विश्व का एक बार मैप निकाल कर देख लेंगे और उसका केवल एक बार मैपिंग कीजिए इंफ्लिएंसर इतना भी करना शुरू कर दे तो भारत के लिए बहुत बड़ा योगदान होगा कि कौन कहां से कब निकला कब कहां पहुंचा के वहां की सभ्यता और संस्कृति के साथ क्या किया और कितने वरशों में वहां की सभ्यता और संस्कृति नश्ट हो गए कोलंबस 1494 में निकला था उसके बाद ब्रूक्स पहुंचा राइट्स पहुंचा लाटिन अमेरिका में आस्ट्रेलिया में न्यूजीलंड में यूरोप के अलग-अलग देशों से निकले हुए ये सारे उससे पहले तो इस्लामिक इन्वेजन तो मैं गिन भी नहीं रहा हूँ भारत तो ग्रीक, शक, हुण, अरब, तूर्क, मोगल, फिर पोर्तुगीज, फिर फ्रेंच, फिर डच और फिर ब्रिटिश इतने आक्रमनों के बाद 47 में जब फिर से शुरू करता है तो हम भारत की पह सब्यता दिखा दो जो इतने आक्रमनों के बाद फिर से अपने स्वह के आदार पर नया मार्ग क्रमन करने के लिए फिर से अपने पूराने इस पर खड़ी हो गई है और यही उस पश्चिम के वैचारिक जगत की सबसे बड़ी समस्या है किया हमने इनको तलवार के नोक पर देख लिया पैसे के दो बल पर देख लिया वैचारिक दृष्टी से गुलाम मना कर भी देख लिया लेकिन फिर भी यहां का समाज एक ऐसा विचित्र है कि वो फिर से अपने स्वह के आदार पर खड़ा हो जाते है कि चिन्ता इस बात की है कि भारत का जो वहिचारिक जगत है जो इंटेलेक्ट्ट्ट्ट स्पेस है वो दरसल इस ताकत को जानता नहीं है क्योंकि वो जंगलों में बैठे हुए जनजाती को समझता है कि मैं मेंस्ट्रीम करूंगा गाव में बैठा हुआ हमने शब्द भी कैसे स्विकार कर लिये बद देखिए न हमने शब्द भी क्या स्विकार कर लिया हम कौन है भारत के नागरिक है citizen है तो विलेजर कहां गया नागरिक शब्द तो नगर से आया है और वो यूरोप में ढूंडा हुआ शब्द है नगर में जो रहता है वो पढ़ा लिखा है ताइकोट पहनने वाला है इसलिए सब्द है इसलिए उसको भला बुरा समझ में आता है इसलिए उसको वोटिंग का राइट है इसलिए वो citizen है तो गाव पिछड़ा है गाव में जो रहता है वो असब्य है यह भारत के वैचारिक जगत ने स्विकार कर लिया है एक तो रोमेंटिसिजम तो करता है गाव के बारे में लेकिन वो एक दिन का रोमेंटिसिजम होता है गाव को अर्बन एमेनेटीज देने के बाद भी गाव की आत्मा बनी रह सकती है उस गाव पर हमको विश्वास है गाव ग्राम वन और नगर यह परस्पराव लंबी व्यवस था यह भारत की पहचान थी परस पर विरोधी नहीं उस पहचान के साथ भारत का एक अपना विकास का मॉडल हो सकता है यह विश्वास भारत के इंटेलेक्चुल जगत को नहीं है और क्योंकि इंटेलेक्चुल जगत को चिसनगा दूंगा मनमोंजिंग के समय चला था मुंबई को सिंगापॐर बना देंगे गा कोई कहता है चीन का मोडल लाएंगे कोई के अमरिकाा का मॉडल राएंगे या भारत का मॉडल क्यों नी हो सकता तो थोड़ा बहुत उसमें अभी आत्मनिरभरता के नाम पर भारत में जो cluster systems है उसके नाम पर कुछ काम policy level पर शुरू हुआ है लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ intellectual जगत में उसकी recognition नहीं है आज भी management के school में महरुबी का model नहीं पढ़ाया जाता आज भी management के schools में इतने सारे कोईमतूर के पास थिरुपूर का model है गार्मेंट का सबसे बड़ा hub है लेकिन नहीं पढ़ाया जाता हमारे यहां पे महराश्टर में आप oil के clusters देख लीजे oil seeds के cluster देख लीजे आप चटाई के clusters देख लीजे उत्तरप्रदेश में करनाटक में toys के clusters देख लीजे आज भी भारत का socialism globalization सब फेल होने के बाद successfully survived model जो है यह स्वदेशी clusters model लेकिन उनको कोई अध्यान नहीं करता है ना planning commission करता है ना नीती आयोग करता है ना management schools करते है भारत के intellectual space में इस भारत की जो सजीव चिरंतन अभी भी बने हुए models है ना उनको conceptually recognize करने की और establish करने की आवश्यक्ता है और उसमें influencers बहुत बड़ी भूमिका निभा सकते है क्योंकि मेरा ऐसा मानना है मेरा अनुभव भी है कि आज जब महाविद्यालयों में जाते है तो आज का युवा जो है वो किसी baggage के साथ नहीं है उसको नो स्वाधिन्ता अंदोलन का baggage है ना emergency का baggage है ना रामजन मुहमी अंदोलन का baggage है जो इंस्टा जनरेशन है ना वो इंस्टन जीती है लेकिन उसका एक फाइदा भी है कि वो नई चीज स्विकारने को तयार है यदि आप उनके fundamentals को हिला दो तो एक उधारन देता हूं फिर अपनी बात समाप्त करेंगे मैं classroom में गया था Indian Institute of Mass Communication भारत का journalism का सारा क्रीम में ऐसे माना जाता है कि वहीं से वहीं पहुंचता है और वहीं से निकलता है तो एक कंसेप्ट पढ़ाते पढ़ाते मैंने ऐसे बोल दिया कि शूड़ वी स्ट्राइब फोर इंडिजिनस मॉडरनिटी और वी शूड़ ब्लाइंडली फॉलो दे वेस्टन मॉडरनिटी भारत की जो भारती आधुनिकता की संकल्पना इस जमीन से जुड़े उसको विक प्लास में एक स्टूरंट थी वो खड़ियो कर बोल गई वाट दो यू मीन बाइंडिजिनस मॉडरनिटी दो यू मीन गएक तू वेदाज आई से गुड़ यू आप आप दिसक्वेस्टन लेट इस दिसकूस वाट इस मॉडरनिटी तो मैंने का कि मॉडरनिटी का सबसे प इसने प्रिंशिपल्स के आधार पर प्रश्ण पूचे गए उसमें से पहला प्रश्ण कौन सा था पिर भी नहीं समझ में है तो मैंने का गैलिली ओ कोपर निकस इन्होंने क्या प्रश्ण पूचा तो थोड़ा सी ट्यूब तो उन्होंने का कि पृत्वी और सूर्य के बार प्रश्ण किसको कर रहे थे प्रश्ण तो चर्च को कर रहे थे किसके आधार पर कर रहे थे बाइबल के आधार पर कर रहे थे सारी सो कॉल्ड साइन्टिविक ट्रडिशन और मॉडरन हीटी तो वहां से शुरू हुई उसके लिए एक को फासी दिया गया एक को जेल में डाला गया बुरुनो को जलाया गया मैंने कहा कि यहां पे कौन कौन सी भाशाओं में मात्र भाशा पहले विध्यारती है woo a ड़ आथ निव लोग खड़े हो गए कई मराथी था खोई बंगालि था कई तेलगू था कई मल्यालन बोलने वाला था हिंदी बाशिक थे तो मैंने का आपने भी तो जॉग्रफी पड़ी है कभी अपने स्कूल में उस जॉग्रफी को आपकी भाशा में क्या कहते हैं पक्का ना कि तीन हजार वर्षों से भारत में भू गोल ही है और ख़भी गोल है युणिवर्स और इस्पिरिकल अष्पिरीकल यह शब्दों में है भारत के और केवल गुजराती में नहीं है केवल हिंदी में नहीं है तमिल तेलगू सीहली नेपाली अखंड भारत की किसी भी वहाचा में चले जाहिए भूगो लिए और कम से कम की परंपरा को फॉलो करना है या गैलेलियों को पर निकस की परंपरा को फॉलो करना है अब उसके बाद मेरा अगली सेमिस्टर जो है वह साप स्मूथ होगी लेकिन आपको उनके फंडामेंटल को क्वेस्चन करना पड़ता है और लॉजिक